हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल एवरीडे फोकस में। बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आ चुका हूं, उत्तर प्रदेश cyber police की भर्ती। जी हां दोस्तों, सात हज़ार पदों पर यह भर्ती आने वाली है। बिल्कुल दोस्तों, अस्थायी परमानेंट भर्ती है कांस्टेबल और दरोगा की, यहाँ पे देख सकते हो। और साथ ही मैं आपको ऑफिशियल प्रूफ भी दिखाने वाला हूँ। ऑल इंडिया भर्ती है, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। सोलह साइबर क्राइम थाने खुलने वाले हैं, जिसमें सात हज़ार पुलिसकर्मियों की यहाँ पे भर्ती होगी। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। क्या है योग्यता, कितनी वैकेंसी है इंस्पेक्टर के लिए, सब इंस्पेक्टर के लिए, कांस्टेबल के लिए, हेड कांस्टेबल के लिए, पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में जो है देने वाले हैं। साथ ही कब तक आप लोग अप्लाई कर सकते हो, ऑफिशियल नोटिफिकेशन कब तक डिक्लेयर होगी, पूरी जानकारी आप जरूर देखिए, काफ़ी मज़ा आने वाला है। चलिए हम आपको लेके चलते हैं अमर उजाला के ऑफिशियली न्यूज़ पर। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो, अमर उजाला राजधानी लखनऊ, रविवार पाँच जुलाई दो हज़ार बीस, पेज नंबर टू पर यह आपको पूरी न्यूज़ मिल जाएगी। सोलह साइबर क्राइम थाने खुलेंगे, जिसमें आप यहाँ पे देखिए सात हज़ार पुलिसकर्मियों की यहाँ पे जो है भर्ती होने वाली है। ये है लखनऊ, रविवार पाँच जुलाई दो हज़ार बीस की ये ऑफिशियली न्यूज़ है। तो यहाँ पे देखिए, लखनऊ प्रदेश में साइबर अपराधों की रोकथाम के लिए जल्द ही और सोलह साइबर थाने खुलेंगे। इसके लिए शनिवार को शासन ने जनशक्ति आवंटित कर दी। ये थाने मंडल मुख्यालयों पर खुलेंगे। लखनऊ व मेरठ मंडल के नोएडा में पहले से साइबर थाने जो है चल रहे हैं। अपर मुख्य सचिव गृह अविना अवनीश कुमार अवस्थी ने बताया कि सोलह नए साइबर थानों के लिए सत्रह सौ सत्रह इंस्पेक्टर, सत्रह सौ सत्रह सब इंस्पेक्टर, तीन हज़ार चार सौ अट्ठावन कांस्टेबल व हेड कांस्टेबल और सहायक टीम के रूप में तिरानवे इंस्पेक्टर व सब इंस्पेक्टर और एक सौ छियासी कांस्टेबल व हेड कांस्टेबल जो है इसकी भर्ती यहाँ पे होने वाली है। कहाँ कहाँ पे होगी तो यह प्रयागराज, लखनऊ, कानपुर नगर, वाराणसी, गोरखपुर, बरेली, आगरा और मेरठ में जो है यहाँ पे आपकी भर्ती होने वाली है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। यहाँ पे जो है इंस्पेक्टर की, सब इंस्पेक्टर की, कांस्टेबल की और हेड कांस्टेबल की जो है यहाँ पे भर्ती होने वाली है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों। पंद्रह अगस्त तक जो है इसका फुल नोटिफिकेशन आने की पूरी पूरी चांस है, जिसमें आप सभी जो है अगर बारहवीं पास हो तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। बारहवीं पास हो तो आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। एग्जाम के बेस पर जो है आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। सात हज़ार पदों पर यह भर्ती जो है आने वाली है।
जिसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं जनरल कैटेगरी से। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है, 16 साइबर थाने में यहाँ पे जो है आपकी भर्ती होने वाली है। तो यह दोस्तों साइबर क्राइम की रोकथाम के लिए सभी मंडलों में अब साइबर थाना जो है स्थापित किया जा रहा है। इसी को देखकर यहाँ पे भर्ती निकाली जा रही है और बिल्कुल अस्थाई परमानेंट भर्ती है। बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।